नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका एक और नी वीडियो के साथ आज मैं आपके सामने लेकर आए हूँ टाटा और मर्सडी के कोलेबरेशन में बनी 1210D मोडल 1965 मोडल गाड़ी गाड़ी की वीडियो में आपके देखकर लगा रहा होगा कि गाड़ी काफी समय से किसी जंगल बगरा में कड़ी है पर ऐसा कुछ भी नहीं है गाड़ी आज भी चल रही है एकदम सही तरीके से गाड़ी जो सीजन के नंबर होते हैं जो लोकल नंबर होते हैं जोने इनके सभी लगा रही है इस गाड़ी में जो जो समान लगा है गाड़ी का डैसवोड गाड़ी का कैवन बोडी सारा समान गाड़ी का 1965 का साथ का ये गड़ जब गाड़ी ये आई थी तो उसी के साथ का सारा समान गाड़ी में लगवा अभी भी देख सकते हैं गाड़ी का उपर नंबर देख सकते हैं PNC 4070 गाड़ी का नंबर है और आगे ये गाड़ी मरसरी के लोगों के साथ आती थी क्योंकि पहले जर्मन की मरसरी कंपनी के साथ टाटा का कोलिबरेशन था और 1977 में टूटने के बाद टाटा ने अपनी गाड़ियां निकालनी शुरू की थी सबसे पहले टाटा ने S मोटल गाड़ी निकाली थी गाड़ी के फ्रंट शिशे देख सकते हैं फ्रंट शिशे भी साथ केंगे गाड़ी के और गाड़ी की बोड़ी की कंडिशन देख सकते हैं बोड़ी की कंडिशन काफी अभी खराब हो चुकिया पर फिर भी ये लोकल नमबर लगा रही है रोड़ पर जा रही है और चल रही है ऐसी गाड़ी हैं आपको बहुत कम देखने को मिलेंगी हमारे रोड़ पर क्योंकि ऐसे गाड़ी हैं दो चर हैं पर उनको भी लोगोंने मोडीपेकशन करार रखा है सारी गाड़ी वो नहीं तियार करा रहा है पर ऐसी गाड़ी आपने शायद ही पहले देखी होगी अगर आपने देखी है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप मारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि यह गाड़ी कैसी लग रही है आपको देशाते हैं गाड़ी के डैसवुड के हिलाद देशाते हैं काफी जगा जगा से गाड़ी को जर लग खा चुकी है और आगे देशकते हैं हवा बगार लगाने के लिए बोक्स भी देर्क है आगे की फट्टी देशकते हैं नीचे देशकते हैं काफी संगली बगार से डिजाइन डाले गए थे पहले जब गाड़ी आई थी वो आगे से देशकते हैं गाड़ी के लूक देशकते हैं एकनम अलग लुक के साथ गाड़ी जी आई है गाड़ी की गोल लाइटे देशकते हैं आगे मगराट के उपर लगी हुए गाड़ी का आगे आगे इंजने देशकते हैं और गाड़ी की फूट